Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। तो चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ा था? पिछली क्लास में हमने सिर्फ फ्लोर वाले पढ़े थे, ठीक है। और आज हम क्या पढ़ेंगे? फ्लोर तो पढ़ेंगे, फ्लोर के साथ आज हम क्या पढ़ेंगे? Flat पढ़ेंगे, ठीक है। फ्लोर दिए रहेंगे उसके साथ Flat दिए रहेंगे। आज मैं इसके आप लोगों को दो क्वेश्चन करवाऊंगी, ठीक है, जिसमें से एक क्वेश्चन रहेगा हमारा नॉर्मल Flat वाला, ठीक है, और एक क्वेश्चन जो रहेगा वो रहेगा Flat तो रहेंगे पर उसमें क्या रहेंगे, एक दो Flat क्या रहेंगे, वैकेंट रहेंगे, मतलब उसमें से दो Flat क्या रहेंगे, खाली रहेंगे, ठीक है। तो ये कैसे समझ आएगा, जब हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को पढ़ेंगे, ठीक है। तो फ्लोर वाला अगर आप लोगों ने ये पहली क्लास फ्लोर वाले की नहीं देखी तो आप लोग उसे जाकर देख लेना, ताकि आज की जो क्लास है वो आप लोगों को बेहतर समझ आए, ठीक है। तो अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, क्या बोल रहा है क्वेश्चन, हम पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। हम पिछली क्लास जैसे ही करेंगे जैसे हम करते हैं PUZZLE में। क्या करते हैं, सबसे पहले हम इन्फॉर्मेशन पढ़ते जाएंगे, ठीक है। जैसा जैसा बोलते जाएगा हम वैसा करते जाएंगे। जिस इन्फॉर्मेशन का यूज़ नहीं होगा उसे हम किनारे पे लिख लेंगे, ठीक है। फिर जो इन्फॉर्मेशन बचती है उससे हम क्या करते हैं, ट्रिक लगा के अपना क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो वैसा ही आज भी हम करेंगे। तो अब हम क्या करते हैं, क्वेश्चन को पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। क्या बोल रहा है, there are six persons, ठीक है, यहाँ पे छः बंदे दिए हुए हैं। कौन कौन से, अवनी, मेहर, नीला, प्रियांश, कार्तिक और राज। ये क्या है, इनके नाम दिए हुए हैं छह व्यक्तियों के, ठीक है। Who lives in a building, ये क्या है, एक बिल्डिंग में रहते हैं, हैविंग थ्री फ्लोर्स। अब बोल रहा है कि जो छह बंदे हैं वो क्या है, इस बिल्डिंग में रहते हैं। मान लो ये क्या है, एक बिल्डिंग दी हुई है, ठीक है। इसमें क्या बोल रहा है, तीन फ्लोर है, ठीक है। Such that ground floor is numbered as 1 and the topmost floor is numbered as 3। मतलब नीचे वाला फ्लोर जो है पहला फ्लोर है, उसके ऊपर दूसरा, फिर सबसे ऊपर वाला कितना है, तीसरा फ्लोर। मतलब तीन फ्लोर की ये क्या है, बिल्डिंग दी हुई है, ठीक है। Each of the floor consist of two flats as flat 1 और Flat 2। अब बोल रहा है कि जो पहला फ्लोर है उस पर भी दो Flat दिए हुए हैं, ठीक है, दो Flat दिए हुए हैं, पहले Flat 1, फिर क्या है Flat 2, ठीक है, दो Flat दिए हुए हैं। और ये दोनों Flat कैसे दिए हुए हैं, flat 2 is east of flat 1। मतलब हम लोगों ने पढ़ा है नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। हम लोगों ने क्या पढ़ा है, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। ये मैंने आप लोग को बहुत बढ़िया तरीके से किस में पढ़ा रखा है, डायरेक्शन और डिस्टेंस में, ठीक है। अगर आप लोगों को इसमें कंफ्यूजन होती है, आप लोगों से ये समझ नहीं आता, नहीं बनता है, तो आप प्लीज़ जा करके प्लेलिस्ट में डायरेक्शन डिस्टेंस बना हुआ है उसके सारे वीडियो को देख लेना, ताकि आप लोगों को इसमें प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। ये हम पढ़ते हैं नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। अब बोल रहा है कि Flat 2 जो है वो क्या है, Flat 1 की ईस्ट में है। Flat 1 यहाँ पे है, ठीक है, मान लो यहाँ पे Flat वन है, अब इसका ईस्ट कौन सा हो जाएगा, ईस्ट आता है हमारे राइट साइड, तो Flat वन के राइट साइड पे ईस्ट आ जाएगा, तो यहाँ पे कौन आ जाएगा, Flat टू। बोल रहा है कि Flat टू जो है वो क्या है, वन के ईस्ट पे है, ठीक है। अगर बोलता Flat टू जो है Flat वन के वेस्ट में है तो वेस्ट इस तरफ आता है लेफ्ट साइड, तो Flat वन के लेफ्ट पे ले लेते हैं हम Flat टू, ठीक है। पर इसने क्या बोला कि ईस्ट पे है, ठीक है, तो Flat टू के ईस्ट पे कौन आ गया, Flat सॉरी Flat वन के ईस्ट पे कौन आ गया, flat two. Flat two is east of flat one बोल रहा था, Flat वन की ईस्ट पे Flat टू है, हमने लिख लिया, ठीक है। मतलब ये आ गया हमारा फ्लोर थ्री, ये आ गया हमारा फ्लोर टू, ये आ गया हमारा फ्लोर वन। इसने ऐसे ही बोला था कि सबसे नीचे वाला फ्लोर कौन सा है, वन, सबसे ऊपर वाला थ्री, हमने ये लिख लिया। अब बोल रहा था कि Flat वन जो है, ठीक है, इसके ईस्ट पे कौन है, Flat टू, तो हमने ऐसा जमा लिया, ठीक है। अब देखो, अब इसके आगे जो आप लोगों को सेकंड पैरा में जो लाइन दिख रही है ना, ये लाइन रहती है बिल्कुल फालतू की लाइन, ठीक है, पर एग्ज़ाम में हमेशा ही आपको लिखी हुई दिखेगी, ठीक है, एग्ज़ाम में हमेशा ये लिखी हुई दिखती है। इससे क्या रहता है, देखो हम क्या करते हैं, इसको पढ़ेंगे ना तो हमें इन लाइन में क्या होती है, कन्फ्यूज़न होती है, तो इसलिए एग्जामिनर हमेशा ये दे देता है ताकि बच्चा इसे दो तीन बार पढ़ता रहे पढ़ता रहे और टाइम वेस्ट होता रहे, ठीक है। पर हम वैसा नहीं करेंगे। इसमें बोला क्या है, ये जो हम जमा रखे हैं ना, सेम वही बोला है। इसमें क्या बोलता है, Flat वन और फ्लोर टू, मतलब ये जो फ्लोर टू का जो ये Flat वन है ना, ये क्या बोल रहा है, इज़ इमीडिएटली एबव है, इसके ठीक ऊपर है, किसके ऊपर है, जो फ्लोर वन का जो क्या है Flat वन है, तो हमने तो वैसे ही जमा रखा है क्योंकि पहले इसने बोल चुका है ऐसा, ठीक है। अब बोल रहा है कि and immediately below flat one और फ्लोर थ्री, और क्या है, किसके नीचे है, Flat वन जो है फ्लोर थ्री का उसके नीचे, तो हम तो जमा ही वैसे रखे हैं, ठीक है। और क्या बोला, in the and in the same way flat two और फ्लोर टू, मतलब फ्लोर टू ये रहा, इसका Flat टू ये रहा, ठीक है। ये वाला जो है इज़ इमीडिएटली एबव, अब एबव किसके हो जाएगा, फ्लोर वन के Flat टू के, और नीचे किसके हो जाएगा, Flat टू के, सॉरी फ्लोर थ्री के Flat टू के नीचे। तो वैसे ही हम जमा रखें तो इस पैरा का कोई भी मतलब नहीं रहता, पर एग्ज़ाम में हमेशा ये दिया रहता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस पैरा को स्किप करते हैं और चलते हैं आगे, ठीक है। इतना तो समझ आ गया, यही मैंने किया था और स्किप किया मैंने तो इसे समझा ही दिया, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे। अब आगे हमारा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, इस इन्फॉर्मेशन को हम पढ़ेंगे। Flat वाले में आप लोग को बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। बहुत ईजी रहता है, आराम से सॉल्व हो जाता है। देखना आज मैं कितनी ईजिली आप लोग को इसको समझाऊंगी, ठीक है। क्या बोल रहा है, Priyansh does not live on the same floor number as Avani. अब देखो, सबसे पहली बात Flat और फ्लोर वाले में कहीं भी हमें दिख गया फ्लोर तो हम पूरा फ्लोर लिखेंगे उसे, कहीं पे दिख गया Flat तो हम Flat लिखेंगे उसे। क्यों?
अगर हम लिख लेंगे फ्लोर और Flat, हम अगर नहीं लिख के चलते तो क्या हो जाता है, हमें कन्फ्यूज़न हो जाता है कि अवनी और प्रियांश सेम Flat बोल रहा है कि फ्लोर बोल रहा है। अगर मैंने लिख लिया कि प्रियांश जो है नहीं रहता है अवनी के साथ, ठीक है, फ्लोर में नहीं रहता है कि Flat में, पता चलेगा क्या? नहीं। तो मुझे यहाँ पे लिखना ज़रूरी हो जाएगा कि ये दोनों सेम फ्लोर में नहीं रहते हैं, ठीक है। अगर आप ये लिख के नहीं चलेंगे बहुत कन्फ्यूज़न हो जाती है। तो हम क्या करेंगे, हमें कन्फ्यूज़न क्रिएट नहीं करना है, हम क्या करेंगे बिना कन्फ्यूज़न के बिल्कुल ईजिली हम अपना क्वेश्चन सॉल्व करते हुए चलेंगे। ये जैसे जैसे बोल रहे हैं ना, बस हम वैसे ही करते जाएंगे तो हमारी PUZZLE सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। चलो लिखते हैं हम आगे क्या बोल रहा है, Priyansh does not live on the same floor number as Avani, मतलब प्रियांश और अवनी सेम फ्लोर में नहीं है। मान लो अवनी यहाँ पे आई तो इसके साथ कौन सा फ्लोर, ई फ्लोर वन है तो ये भी फ्लोर वन है, ठीक है, Flat वन Flat टू, ठीक है, पर फ्लोर तो क्या है, सेम है, ठीक है। तो फ्लोर वन पे अवनी आएगी तो प्रियांश नहीं आएगा, ठीक है, फ्लोर टू पे अवनी आएगी तो प्रियांश नहीं आएगा, फ्लोर थ्री पे अवनी आई तो प्रियांश, मतलब अवनी और प्रियांश क्या है, सेम फ्लोर पे नहीं है, ठीक है, सेम फ्लोर पे नहीं है। तो अब हम क्या लिख लेते हैं, अवनी फ्लोर, ठीक है, नहीं है सेम, ठीक है, सेम फ्लोर नहीं है, हमने लिख लिया अवनी और प्रियांश का, ठीक है, ये हमने लिख लिया। अब क्या बोल रहा है, देखो सेम फ्लोर नहीं है पर सेम Flat हो सकता है। मान लो अवनी यहाँ पे आ गई तो प्रियांश यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, पर यहाँ पे नहीं होगा, इतना पता है मुझे, ठीक है। अवनी और प्रियांश सेम फ्लोर पे नहीं है पर सेम Flat पे हो सकते हैं, हमें नहीं पता, बस हमें इतनी इन्फॉर्मेशन पता है कि अवनी और प्रियांश सेम फ्लोर पे नहीं आएंगे, ठीक है। अब पढ़ते हैं आगे, no one lives on the west of Neela. अब देखो नीला आ गई, मान लो मैंने नीला को लिख लिया यहाँ पे, फिर वही बात आई क्या, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। अब वेस्ट पे बोल रहा है मतलब लेफ्ट साइड पे, वेस्ट मतलब हमारा लेफ्ट साइड पे। अब बोल रहा है कि नीला के लेफ्ट साइड पे कोई नहीं आना, वेस्ट मतलब लेफ्ट साइड, नीला के लेफ्ट साइड पे कोई नहीं आना, पर अगर ये Flat टू में आई तो इसके वेस्ट पे तो कोई ना कोई आ ही जाएगा। तो नीला कहाँ आ जाएगी, Flat वन पे, ठीक है, Flat वन पे यहाँ पे भी हो सकती है, यहाँ पे भी, ठीक है। मैंने एग्जांपल के लिए इसे यहाँ पे लिख लिया Flat वन के। अब इसके लेफ्ट पे कोई जगह बची क्या, नहीं, क्योंकि Flat वन तो लास्ट पे है, तो आएगा क्या इसके लेफ्ट पे कुछ नहीं। तो क्या समझ में आया इस लाइन से कि नीला के लेफ्ट पे वेस्ट पे कोई नहीं, मतलब लेफ्ट पे कोई नहीं है, और नीला कहाँ जाएगी, Flat वन पे। Flat वन पे अगर आएगी, यहाँ पे कहीं पे आएगी तीनों में से, तब तो इसके लेफ्ट पे कोई नहीं आएगा, है ना। तो हम क्या लिख लेते हैं, नीला क्या है, Flat वन पे है, ठीक है। इस लाइन का मतलब समझ में आया, नीला कहाँ बैठी हुई है, नीला आ गई Flat वन पे, ठीक है। अब क्या बोल रहा है देखो, who lives, अब हु किसके लिए यूज़ हो रहा है, नीला के लिए। नीला कहाँ रहती है, the same floor number as Kartik. अब देखो नीला अगर यहाँ पे ले आई, ठीक है, नीला अगर यहाँ पे आए, चाहे नीला अगर यहाँ पे आए, हमें नहीं पता अभी कहाँ पे है, पर सेम फ्लोर पे है कार्तिक के।
कहने का मतलब क्या है, नीला सेम फ्लोर पे है कार्तिक के, मतलब नीला यहाँ पे है पहले फ्लोर पे, तो पहले फ्लोर का ये पहला Flat, ये दूसरा Flat, मतलब कार्तिक यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। नीला दूसरे फ्लोर पे है, ठीक है, तो कार्तिक यहाँ पे आ जाएगा दूसरे फ्लोर पे। नीला तीसरे फ्लोर पे है, कार्तिक तीसरे फ्लोर पे आ जाएगा, ठीक है। मतलब नीला और कार्तिक क्या है, एक साथ है, और नीला Flat वन पे है तो कार्तिक कहाँ आ जाएगा, Flat टू पे। तो हम क्या करते हैं, इसे नीला और कार्तिक को लिख लेते हैं। नीला यहाँ पे है, नीला के बाजू पे कौन आ जाएगा, कार्तिक। ये दोनों ऐसे ही अरेंज होना है, ठीक है। ये Flat वन, ये Flat टू, ये दोनों ऐसे ही अरेंज होना है। हमें नहीं पता फ्लोर वन पे है, फ्लोर टू पे है या फ्लोर थ्री पे है, ठीक है, हमें नहीं पता। तो हम क्या कर देते हैं, इसे भी हटा देते हैं, हमें नहीं पता कहाँ पे अरेंज होंगे ये, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं आगे। अवनी लिव्स, अब कह रहा है Avani lives below the floor on which Meher lives, मतलब मेहर कहीं पे रहती है, ठीक है, मेहर कहीं पे रहती है, मेहर के नीचे ही कहीं पे कौन है, अवनी है, ठीक है, मेहर के नीचे ही कहीं पे फ्लोर पे अवनी है, हमें नहीं पता, ठीक है। और क्या बोल रहा है, but not in the same flat. देखो ये प्रियांश है, इसे हम लिख लेते हैं शॉर्ट पे, ठीक है, ऐसे मैंने लिख लिया प्रियांश, ठीक है। मेहर अवनी है, ये दोनों क्या है, मेहर के नीचे वाले फ्लोर में ही अवनी है, पर ये दोनों क्या है, सेम Flat पे नहीं है, सेम Flat पे नहीं है, हमने लिख लिया, ठीक है। मेहर के फ्लोर के नीचे ही अवनी का फ्लोर है और मेहर और अवनी सेम Flat पे नहीं है, ठीक है, ये हमने लिख लिया। अब क्या बोल रहा आगे, Raj live in flat two of floor two, मतलब दूसरी मंजिल फ्लोर टू, ये रहा फ्लोर टू, इसके Flat टू पे मतलब यहाँ पे कौन रह रहा है, यहाँ पे राज, तो हम लिख लेते हैं यहाँ पे राज, ठीक है। अब देखो राज क्या हो गया हमारा, अरेंज हो चुका है राज। अब कैसे आएगा, देखो नीला और कार्तिक आना है एक साथ, नीला और कार्तिक को अगर मैं यहाँ पे ले लूँ, यहाँ पे तो आएंगे नहीं नीला कार्तिक, क्योंकि एक में राज बैठ रखा है, या तो फ्लोर थ्री पे आना है या तो फ्लोर वन पे आना है। मान लो मैंने लिखा फ्लोर थ्री पे नीला और कार्तिक, ठीक है, मैंने लिखा, ये क्या है हमारा अरेंज है, ठीक है, हमने लिख लिया नीला और कार्तिक को, ये इन्फॉर्मेशन हमारी यूज़ हो गई। अब देखो अवनी क्या है, सेम फ्लोर पे नहीं है प्रियांश के, ठीक है। अवनी को अगर मैंने यहाँ पे लिख लिया तो अवनी मेहर के नीचे आ पाएगी क्या, नहीं, मतलब अवनी तो फर्स्ट फ्लोर पे ही आना है, ठीक है, अवनी तो फर्स्ट फ्लोर पे ही आना है। अवनी जब फर्स्ट फ्लोर पे आ जाएगी तो या अवनी या तो यहाँ, अवनी या तो यहाँ, ठीक है, तो मेहर कहाँ आ गई, ऊपर आ गई, ठीक, ये समझ में आया।
अब देखो मेहर यहाँ पे आ गई, अब अवनी दोनों में से एक आना है, पर यहाँ पे इसने बोल रखा है कि सेम Flat पे नहीं है, मतलब Flat 1 पे तो आएगी नहीं क्योंकि Flat 1 पे मेहर है। अब बचा कौन, नीला, कार्तिक, मेहर, राज, अवनी, प्रियांश। प्रियांश बचा तो प्रियांश को हम लिख लेंगे यहाँ पे। ये अरेंज हुआ क्या, नहीं, क्योंकि ये वाली इन्फॉर्मेशन से ये क्या हो गया हमारा गलत हो गया। क्यों, क्योंकि इसने बोल रखा है कि अवनी और प्रियांश क्या है कभी भी एक फ्लोर पे नहीं आएंगे, जबकि इन दोनों तो सेम फ्लोर पे आ गए, फ्लोर 1 पे, तो ये इन्फॉर्मेशन से ये क्या हो गया हमारा गलत हो गया। तो अब नीला कार्तिक जब तीसरे फ्लोर पे नहीं आएंगे तो नीला कार्तिक को हम क्या ले लेंगे, पहले फ्लोर पे, यहाँ पे नीला, यहाँ पे कार्तिक, ठीक है। तो ये वाला इन्फॉर्मेशन तो मेरा यूज़ हो गया, ठीक है। अब फिर से वही मेहर के नीचे ही अवनी आना है, तो मेहर ऊपर वाले में ही कहीं पे आएगी, उसके नीचे ही कौन आएगा, अवनी। अवनी के लिए यही प्लेस बची क्योंकि नीला कार्तिक राज तो फिक्स है, ठीक है। तो अवनी के लिए एक प्लेस ये वाली बची, जब तो मेहर के नीचे आएगी और सेम Flat पे नहीं है तो मेहर यहाँ पे आ सकता है क्या, नहीं, तो मेहर के लिए कौन सी प्लेस बची, ये वाली, ठीक है। मेहर के लिए ये वाली प्लेस बची। बचा कौन, प्रियांश। प्रियांश को हम लिख लिए यहाँ पे। अब देखो ये तो यूज़ हो गया, अवनी मेहर सेम Flat पे नहीं है, बिल्कुल मेहर Flat 2 पे है, अवनी Flat 1 पे है, और मेहर के फ्लोर के नीचे ही अवनी है, फ्लोर 3 पे मेहर है, फ्लोर 2 पे अवनी है, ठीक है। अब बोल रहा है अवनी और जो प्रियांश है वो क्या है, सेम फ्लोर पे नहीं है। देखो फ्लोर 3 पे प्रियांश है, फ्लोर 2 पे अवनी है, फ्लोर अलग अलग है, लेकिन Flat के बारे में हमें कुछ बोला था क्या, नहीं, Flat तो सेम है, Flat 1 पे Flat का हमें कुछ नहीं पता था, बस इसने ये बोल रखा था कि ये दोनों जो हैं अवनी और प्रियांश सेम फ्लोर पे नहीं आएंगे। हमारा अवनी प्रियांश सेम फ्लोर पे आया क्या, नहीं, क्योंकि फ्लोर 3 पे प्रियांश आ चुका है, फ्लोर 2 पे अवनी आ चुकी है, ठीक है। तो देखा आप लोगों ने कि किस तरीके से ये अरेंजमेंट हो चुका हमारा, ठीक है, किस तरीके से ये PUZZLE हमने सॉल्व कर ली। सारी इन्फॉर्मेशन को देखते हुए, ध्यान में रखते हुए, इसने जैसे जैसे बोला हमने वैसे वैसे सॉल्व किया, ठीक है, इसने जैसे जैसे बोला हमने वैसे वैसे सॉल्व किया, ठीक है। अब पॉसिबिलिटी बनी थी दो, ठीक है, पॉसिबिलिटी एक फ्लोर 3 की बनी थी, किसके लिए, नीला और कार्तिक के लिए, और एक फ्लोर 1 की बनी थी। फ्लोर 3 पे गलत आ गया, फ्लोर 1 पे सही आ गया, जिससे कि ये PUZZLE हमारी सॉल्व हो चुकी है, ठीक है। तो ये समझ में आया कि किस तरीके से इस तरीके के क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन को हम किस तरीके से सॉल्व करते हैं ये समझ में आ गया। अब चलते हैं इसी टाइप का एक और क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है, जिससे आप लोगों को और बेहतर समझ में आएगा, ठीक है। तो ये रहा हिंदी पे क्वेश्चन, ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश वाले क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, देखो ये क्वेश्चन आप लोगों को आधा दिख रहा है, यहाँ पे प्लेस कम थी, स्पेस कम थी, इसलिए मैंने क्या किया इसको दो पार्ट में लेके आया, ठीक है। ये आधा पार्ट है, इसे हम लिख के चलेंगे, उसके बाद हम इसके दूसरे पार्ट पे चलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं, क्या बोला, there are 7 person, ठीक है, यहाँ पे भी 7 पर्सन है, कौन कौन से, that is A B C D E F and G, ठीक है, 7 बंदे हैं। Who lives in a building, ठीक है, वैसे ही एक बिल्डिंग पे रहते हैं।
हैविंग थ्री फ्लोर्स, ठीक है, तीन फ्लोर हैं, ऐसे ही जमता है हमेशा फ्लोर, लिखा भी होगा आगे। Such that ground floor is number as one, ठीक है, and the top most floor is number three, ठीक है, ये समझ में आया। Each of floor consist three flats. अब देखो हमने पिछले क्वेश्चन में क्या पढ़ा था, दो Flat पढ़े थे, अब यहाँ पे तीन Flat आ गए, मतलब flat one, flat two, flat three, ठीक है, तीन Flat पढ़ेंगे, ठीक है, तीन फ्लोर है और तीन Flat है, ठीक है। Flat one of floor two is immediately above flat one of floor one, ठीक है, वही सब दिया हुआ है, ठीक है, वही सब दिया हुआ है। सबसे पहले हम लिख लेते हैं flat floor three, floor two, floor one, ठीक है। अब Flat वन, Flat टू और Flat थ्री को हम पढ़ते हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है यहाँ तक का समझ में आया, तीन Flat है। Flat one of floor two is immediately above flat one of floor one. इस लाइन को हम अभी स्किप करते हैं क्योंकि वही लिखा रहता है। देखो एक बार पढ़ लेते हैं, चलो। Flat वन ऑफ, देखो Flat वन मान लो वन टू थ्री ऐसा है, ठीक है, मान लो वन टू थ्री ऐसा है, तो क्या रहेगा, Flat वन जो है फ्लोर टू का, मतलब Flat वन ये रहा, फ्लोर टू का ये रहा, ठीक है, ये वाली प्लेस, ठीक है। Is immediately above, किसके अबव होगा, फ्लोर वन Flat वन, ठीक है, लिखा हुआ है Flat वन फ्लोर वन, ठीक है। एंड इमीडिएटली बिलो किसके रहेगा, Flat वन किसके, फ्लोर थ्री के, वही बात बोली इसने, ठीक है। एंड सो ऑन, मतलब इसी प्रकार आगे भी ऐसे ही दिया हुआ है, ठीक है। Flat टू is, अब देखो यहाँ से मुझे पता चलेगा जो Flat टू है, मैंने लिखा Flat टू, ये क्या बोल रहा है, ईस्ट पे है, मतलब नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, मतलब राइट पे है, ठीक है। राइट पे किसके राइट पे आएगा, Flat वन के, ठीक है, किसके राइट पे आ जाएगा, Flat वन के। Flat वन के ईस्ट पे Flat टू है और Flat थ्री के वेस्ट पे Flat टू है, यही बोल रहा है ये। Flat थ्री के वेस्ट पे मतलब नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, Flat वन के ईस्ट पे Flat टू, Flat थ्री के वेस्ट पे लेफ्ट पे कौन आ गया, Flat थ्री। समझ में आया ये ईस्ट वेस्ट वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। ईस्ट मतलब राइट, वेस्ट मतलब लेफ्ट, ठीक है। तो हम क्या लिख लेते हैं, इसे Flat वन है, ये Flat टू है, ये Flat थ्री है, ठीक है, ये हमने लिख लिया। अब क्या बोल रहा है, देखो इतना समझ में आ गया, not less than two persons lives on the same floor, मतलब दो से कम व्यक्ति सेम फ्लोर में नहीं रह सकते। ये तीन प्लेस है, मतलब कम से कम दो व्यक्ति तो हर फ्लोर पे आने ही आने हैं। अब देखो यहाँ पे प्लेस कितनी है टोटल, प्लेस कितनी आएगी हमारी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, नौ प्लेस है, पर बंदे कितने दिए हुए हैं, सात, मतलब दो जगह क्या है हमारी खाली, दो Flat में कोई भी नहीं रहता है, दो Flat क्या है हमारी वैकेंट है, ठीक है। इसने आगे बोल रखा है कि दो से कम व्यक्ति नहीं रहते, मतलब हर फ्लोर पे कम से कम दो व्यक्ति तो आने ही आने हैं, ठीक है। और बोल रहा है only one person lives in एक इन अ Flat, ठीक मतलब क्या है, हर Flat में एक व्यक्ति ही रहेगा, दो व्यक्ति एक साथ नहीं रहेंगे। Flat में मतलब एक बंदा यहाँ, एक बंदा यहाँ, एक बंदा यहाँ, एक बंदा यहाँ, ऐसे, ठीक है। टू फ्लैट्स आर वैकेंट। अब देखो नौ प्लेस है तो सात व्यक्ति हैं तो दो प्लेस तो दो Flat तो डेफिनेटली खाली ही रहेगा, ठीक है, दो Flat तो डेफिनेटली खाली ही रहेगा। तो दो Flat जब नौ में से दो Flat खाली रहेंगे तो सात प्लेस भरे रहेंगे और दो दो व्यक्ति तो होने ही, मतलब ये दो मान लो ये दोनों खाली आ गए तो मतलब एक Flat पे तीन है, सॉरी एक फ्लोर पे तीन है और बाकी फ्लोर पे दो दो व्यक्ति हैं, ठीक है। तो इन सब बातों को छोड़ के अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन को आगे पढ़ने की तरफ, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन से हमने क्या क्या सीखा, सिर्फ इतना ही सीखा, ठीक है, कि ऐसे ऐसे अरेंज होगा, दो Flat खाली रहेंगे, ठीक है। अब चलते हैं हम इसके आगे की क्वेश्चन की तरफ। तो अगली स्लाइड ये रही आप लोगों के सामने, ठीक है। इस पर पूरी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, इससे हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। क्या बोल रहा है, फिर वही काम, जैसे जैसे बोलेगा वैसे वैसे करेंगे, ठीक है। D does not live in the same flat number as A, मतलब अब मैं इन्फॉर्मेशन को लिख लेती हूँ कि डी और ए नहीं है सेम Flat पे, ठीक है। मैंने लिख लिया डी और ए नहीं है सेम Flat पे, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, G lives below the floor on which D lives, ठीक है। डी के नीचे ही कहीं पे जी है, ठीक है, ठीक है। D G lives below, G नीचे है किसके, डी के, ठीक है, but not in the same flat. अब फिर से वही बात, ये दोनों क्या है, सेम Flat पे नहीं है, हमने लिख लिया सेम Flat पे नहीं है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, G lives in an even number flat. Even number flat मतलब Flat वन, Flat टू और Flat थ्री। इवन मतलब सम, तो सम यहाँ पे कौन सा दिख रहा है, टू, Flat टू, मतलब जी कहाँ है, Flat टू पे है। एंड ऑन सेकेंड फ्लोर, अब सेकेंड फ्लोर ये रहा, इसका Flat टू ये रहा, यहाँ पे कौन आ गया हमारा, जी, हमने लिख लिया जी, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन से हमने ये ये नोट कर लिया। अब क्या बोल रहा है आगे देखो, इतना समझ में आ गया। G lives and is G lives in an even number flat and on second floor, हमने जी को अरेंज कर लिया। अब क्या बोल रहा है, but not on the same floor on which A lives, मतलब सेम फ्लोर पे नहीं है जहाँ पे ए रहता, मतलब ए यहाँ पे भी नहीं आना, ए यहाँ पे भी आना नहीं आना, मतलब ए क्या है, फ्लोर टू पे ए नहीं है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, ए क्या है, फ्लोर टू पे नहीं है, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं, आगे क्या बोल रहा है, F and B do not live on the same floor. अब हम लिख लेते हैं कि जो एफ है और बी है, ठीक है, ये दोनों नहीं है सेम फ्लोर पे। अब इसने फ्लोर बोला है, Flat नहीं बोला, तो हमने फ्लोर लिख लिया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, A does not live in the same flat number as F. अब ए और एफ जो है सेम Flat पे नहीं है। अब इसने Flat बोल दिया तो हम लिख लेंगे यहाँ पे Flat, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, no one lives on the east of C. अब देखो सी के ईस्ट पे कोई नहीं है, ठीक है, तो ये क्या हो गया, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। सी के ईस्ट पे मतलब सी के राइट पे कोई नहीं है, ठीक है। तो अब हम लिख लेंगे कि सी के सी के राइट पे कोई नहीं है, ठीक है। अब देखो सी के राइट पे जब कोई नहीं है तो हम क्या बोलेंगे, सी के इधर पे कोई नहीं, मतलब सी डेफिनेटली तीन पे आएगा। पर यहाँ पे दो सीट वैकेंट है तो ये वाली इंफॉर्मेशन से ये हम नहीं बोल सकते। हो सकता है कि ये वाली सीट क्या हो, खाली हो और सी यहाँ पे आ जाए, तो सी के राइट पे फिर भी कोई नहीं हुआ, तो ये क्या आएगा, सी या तो सेकेंड फ्लोर पे, सेकेंड Flat पे आएगा या तो थर्ड Flat पे आएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ, इसे हटा के सी या तो सेकेंड Flat पे है या तो थर्ड Flat पे है, ठीक है। Flat हमने लिख लिया। अब क्या बोल रहा है आगे देखो, देखो अब बोल रहा है only one floor is between E and C, ठीक है। अब बोल रहा है कि ई और सी में एक ही फ्लोर है। अब मैं कैसे लिख लूँगी, ई यहाँ पे आया नीचे एक फ्लोर तो सी यहाँ पे, सी यहाँ पे आया नीचे एक फ्लोर तो ई यहाँ पे। तो हम क्या करते हैं, इसे ऐसे लिख के रख लेते हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, इतना हो गया, but and both live in same flat number, ठीक है। और ये क्या है, सेम Flat में, तो अब हम लिख लेते हैं ई सी, ये दोनों क्या है, Flat सेम है, ठीक है। सेम Flat हमने लिख लिया, ई सी का सेम Flat है, ठीक है। बी लीव्स इमीडिएट, नहीं एक minute, same flat number, F lives immediately west to E. अब ई यहाँ पे है तो एफ क्या आ जाएगा इसकी इमीडिएटली वेस्ट में, मतलब इस साइड पे, मतलब एफ और ई ऐसे अरेंज होंगे, ठीक है। इतना समझ में आया। अब क्या बोल रहा है देखो, B lives immediately above A. अब मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ बी क्या है, ए के ठीक ऊपर पे है, मतलब बी ए ऐसे ही अरेंज होना है, ठीक है। तो अब देखो सबसे पहले इंफॉर्मेशन हम इसे देखते हैं, ठीक है। एक मिनट, पेन का कलर बदल लेते हैं, ये रहा। डी और ए, देखो डी और जी, जी के ऊपर ही डी है, इतना पता है, मतलब जी यहाँ पे तो डी या तो यहाँ पे, डी या तो यहाँ पे, डी या तो यहाँ पे, ठीक है। सेम Flat पे नहीं है, मतलब डी यहाँ पे आना नहीं है दूसरे Flat पे, ठीक है। तो डी के लिए कौन सी प्लेस बची, एक, एक ये वाला और एक ये वाला, ठीक है। तो अब एक बार मैं इसे हटा देती हूँ और डी को यहाँ पे लेके देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे लेने से क्या डी पे आ रहा है कुछ, ठीक है। डी यहाँ पे ले लिया हमने। अब देखो दो पॉसिबिलिटी बनी, ये हम पहली को ले रहे हैं, ठीक है, दूसरी हमारी अभी हमने स्किप कर रखी है, ठीक है, इसे हम रोक के रखते हैं, ठीक है। डी को हम यहाँ पे ले लेते हैं, एक बार मैंने यहाँ पे लिया। अब मैं अरेंज करने की कोशिश करती हूँ, ठीक है। अब देखो डी यहाँ पे आ गया। अब दूसरा इन्फॉर्मेशन क्या यूज़ कर सकती हूँ मैं, ई सी वाला। देखो सी सेकंड या थर्ड Flat पे आना है, सी के राइट पे कोई नहीं था, तो अगर सी को यहाँ पे ले लूँ मैं तो ई यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो सी के राइट पे तो कोई आ गया, तो ऐसे अरेंज होगा नहीं, तो सी को हम ले लेते हैं यहाँ पे, ई को ले लेते हैं यहाँ पे, हो सकता है कि ऐसे अरेंज हो जाए, ठीक है। अब सी के बाजू पे कोई नहीं बैठा है, ठीक है, ये समझ में आ गया। और सी और ई में एक बंदा है, सी Flat दूसरे या तीसरे पे है क्योंकि सी के राइट पे कोई नहीं, यहाँ तक का तो अरेंज हो चुका है, ठीक है। अब देखो यहाँ तक का अरेंज हो गया। अब ए फ्लोर दूसरे पे तो ए आना नहीं, ठीक है, तो ए के लिए कौन सी प्लेस बची, ए दूसरे पे आना नहीं, ए यहाँ पे आ सकता है कि नहीं, क्योंकि इसको ऊपर तो बी है, तो ए यहाँ पे भी नहीं आएगा। तो ए के लिए कौन सी प्लेस बची, केवल ये वाली, ए यहाँ पे आ गया। अब ए यहाँ पे आ गया तो बी कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे बी आ गया, ठीक है। ए यहाँ पे आया तो बी यहाँ पे आ गया, ठीक है, ये समझ में आया। अब क्या बोल रहा है देखो, यहाँ तक कहोगे एफ के बाजू पे ही ई है, मतलब एफ यहाँ पे आ गया, ये एफ के बाजू पे ही ई है, ठीक है। कैसे कैसे किया हमने, सबसे पहले हमने इसको अरेंज किया, ठीक है, उसके बाद इसे लिया हम लोगों ने, ठीक है, इसे और इसे, ठीक है। अब बोल रहा था बी के नीचे ए, फिर ये वाला ले लिया हम, अब एफ के बाजू पे हमने ये वाला ले लिया। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है ये कि डी और एक मिनट, ये ए और एफ, देखो ये वाला बोल रहा है कि ए और एफ सेम Flat पे नहीं है, जबकि इसमें ए और एफ क्या आ रहे हैं सेम Flat पे। तो ये वाला सी यहाँ पे, सॉरी डी वहाँ पे आएगा क्या, नहीं, ये तो कैंसिल हो गया क्योंकि हमारी एक इन्फॉर्मेशन इसको फॉलो नहीं कर रही। तो डी कहाँ पे ले लेंगे हम, डी यहाँ पे ले लेंगे, ठीक है। अब डी यहाँ पे लिया मैंने, ठीक है, डी यहाँ पे ले लिया हम लोगों ने। अब क्या लेंगे दूसरा इन्फॉर्मेशन, फिर वही ई सी वाला, ठीक है, फिर वही ई सी वाला। अब मैं ई सी को यहाँ पे लेके देखती हूँ, ठीक है, ई यहाँ पे ले लिया हमने, सी यहाँ पे ले लिया, ठीक है, सी के राइट पे कोई नहीं आया, एफ यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब देखो बी ए के लिए फिर से कौन सी प्लेस बची, बी ए के लिए कौन सी प्लेस बची, जी यहाँ पे है, एफ, एफ के बाजू पे ई था, ये भी हो गया, ई सी ये वाला हो गया, सी Flat ये भी हो गया, एफ के बाजू पे ई था, ये भी हो गया, बी के नीचे ए, ए यहाँ पे आ नहीं सकता, ऊपर पे तो जी है, ए यहाँ पे आ नहीं सकता, ऊपर पे तो ई है, तो ए यहाँ पे आएगा, ऊपर पे बी आ गया, ठीक है। अब बोल रहा है डी और ए भी सेम Flat पे नहीं है, तो फिर डी और ए क्या आ गए, सेम Flat पे आ गए, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है, ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। ई सी के लिए देखो यहाँ पे डी लिया था मैंने, एक बार ई सी ऐसे ले लिया, ठीक है। अब क्या लेती हूँ मैं, सी ई लेके देखती हूँ, ठीक है, सी ई लेके देखते हैं हम, सी यहाँ पे, ई यहाँ पे, ठीक है। अब आ गया एफ, एफ के बाजू पे ई आना था तो एफ आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब देखो अब क्या करेंगे हम, बी के नीचे ए, फिर वही बी के नीचे ए, फिर डी और ए, फिर क्या आ गया, फिर सेम Flat पे आ गए, क्योंकि ए के लिए एक ही जगह बची थी, ए यहाँ नहीं क्योंकि ऊपर पे सी है, ए यहाँ नहीं क्योंकि ऊपर पे बी के लिए जगह नहीं है, तो फिर से ये क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। मतलब क्या समझा हम लोगों ने, देखो डी यहाँ पे लिए तो नहीं बैठ रहा था सही, ठीक है, और डी यहाँ पे आना नहीं, ठीक है, तो ये दोनों प्लेस तो डी के लिए हट गई बिल्कुल। अब डी यहीं पे ही बचा था, ठीक है, डी यहीं पे ही आना है, ये तो फिक्स हो चुका है। अब ई सी ये भी गलत आ गया, सी ए ये भी गलत आ गया, ठीक है। तो अब सी ए के लिए, ई सी के लिए कौन सी जगह बची, ई सी यहाँ पे भी नहीं आना, ई सी यहाँ पे भी नहीं आना, ठीक है। तो ई सी के लिए कौन सी प्लेस बची, ई यहाँ पे, सी यहाँ पे, या फिर सी यहाँ पे, ई यहाँ पे, ठीक है। अब देखो एफ के बाजू पे ई आना है, तो ई को अगर मैं यहाँ पे ले लूँ तो इधर तो डी आ गया, तो एफ ई आया क्या साथ में, नहीं, मतलब ई तो यहाँ पे आएगा नहीं, तो यहाँ पे कौन आ जाएगा, सी, ठीक है। अब सी यहाँ पे आया तो ई कहाँ पे आ गया, यहाँ पे, ठीक है। एफ के बाजू पे ई है, मैंने एफ के बाजू पे ई लिख लिया, ठीक है। सी के देखो सी सेकेंड या थर्ड में है, Flat में है, और इसके राइट पे कोई नहीं था, मतलब यहाँ पे तो कोई आना नहीं है, ठीक है। इतना बातें समझ, बातें समझ में आई। डी जी ये हो गया हमारा, डी के नीचे जी सेम Flat पे नहीं है, ठीक है। अब देखो बी के नीचे ए, ए के लिए यहाँ पे आ सकता है क्या, ए नहीं क्योंकि ऊपर तो डी है, तो ए यहाँ पे आ सकता है क्या, नहीं, ऊपर तो कुछ भी नहीं, तो ए यहाँ पे फिक्स हो गया, ठीक है, ए यहाँ पे फिक्स हो गया। तो बी कहाँ पे आ गया, बी यहाँ पे फिक्स हो गया। ये वाली इन्फॉर्मेशन भी यूज़ हो गई, ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन भी यूज़ हो चुकी। ई सी में एक, एक फ्लोर, एक फ्लोर है बीच में, ठीक है, एफ के बाजू पे ई है, ये भी हो गया, ठीक है। अब देखो ई सी क्या है, सेम Flat में, बिल्कुल सी और ई सेम Flat पे आ रहे हैं, ठीक है, Flat सेकंड पे, ठीक है। ए क्या है, दूसरे फ्लोर पे नहीं है, ए कहाँ आ रहा है, फ्लोर वन पे आ रहा है, ठीक है, ये भी फॉलो कर रहा है। अब तीन इन्फॉर्मेशन बची, अगर ये फॉलो कर रही है मतलब हमारा क्या हो जाएगा, ये सही हो जाएगा। एक वैकेंट आ चुका है तो दूसरा वैकेंट डेफिनेटली यहाँ पे रहेगा, मतलब दोनों वहाँ पे जगह खाली है, वहाँ पे कोई भी नहीं रह रहा, ठीक है। अब देखते हैं हम क्या बोल रहा है, देखो ए एफ सेम Flat पे नहीं है, सेम Flat पे है क्या, पहले Flat पे एफ है और तीसरे Flat पे ए है, मतलब सेम Flat पे नहीं है, मतलब ये वाली इन्फॉर्मेशन भी फॉलो कर रही है, ठीक है। Flat बोला है इसने, फ्लोर नहीं बोला है, ठीक है, फ्लोर तो सेम है बट इसने क्या बोला है, Flat सेम नहीं होना चाहिए, तो Flat सेम नहीं आ रहा है। एफ और बी सेम फ्लोर पे नहीं है, एफ के साथ फ्लोर बोला अब इसने, तो एफ और बी सेम फ्लोर पे आ रहे हैं क्या, नहीं, एफ और बी तो सेम फ्लोर पे नहीं है, क्योंकि फ्लोर पहले फ्लोर में कौन कौन है, एफ ई और ए, ठीक है। अब एक इन्फॉर्मेशन ये बची, डी और ए सेम Flat पे नहीं आने चाहिए, डी तो पहले Flat में है और ए तीसरे Flat में, मतलब ये क्या हो रहा है, हमारा अरेंज पूरा हो चुका है, सारी इन्फॉर्मेशन हमारी फॉलो कर रही है, ठीक है।
और ये क्या हो रहा है, पूरा PUZZLE सॉल्व हो चुका है। इसने जैसे जैसे बोला हमने वैसे वैसे किया, जो जो पॉसिबिलिटीज़ बनी हमने वो वो क्या की वैसे वैसे रख के देखी, और ये क्या हो गया हमारा अरेंज हो चुका है, ठीक है। तो ये कैसे कैसे अरेंज हुआ, D C vacant vacant G B F E A, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा अरेंज हो चुका है। उम्मीद करती हूँ कि ये आप लोगों को समझ में आ चुका होगा, ठीक है। तो देखो अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा, फ्लोर पढ़ा पहली क्लास में, फिर हम लोगों ने पढ़ा फ्लोर प्लस Flat, ठीक है। इस पे दो क्वेश्चन थे, एक नॉर्मल Flat वाला और दूसरा वैकेंट वाला। अब मैं कल जो क्लास लेके आऊँगी वो क्या रहेगा, फ्लोर रहेगा, वो भी उस पर भी वैकेंट फ्लोर रहेगा, ठीक है। हमने फ्लोर पढ़ा था, हमने वैकेंट फ्लोर नहीं पढ़ा था, तो वो मैं आप लोगों को कल पढ़ा दूंगी, ठीक है। तो इसमें तीन तरीके से बन सकते थे, ठीक है। उसमें दो हम पढ़ लिए हैं और एक हम कल पढ़ेंगे, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि जो मैंने आज समझाने की कोशिश की है वो आप लोग को समझ में आया होगा। आज की जो क्लास थी बिल्कुल हाई लेवल की थी, ये कभी भी प्री में नहीं पूछी जाएगी, हमेशा मेंस में पूछी जाएगी फाइव मार्क्स का, ठीक है। ये हमेशा मेंस में पूछा जाएगा फाइव मार्क्स का। तो उम्मीद करती हूँ कि जो मैंने समझाने की कोशिश की है वो आप लोगों तक ज़रूर पहुंचा होगा, ठीक है। तो आज हम क्लास को यहाँ पे एंड अप करते हैं। आप लोगों को सेशन कैसा लगा प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट करके, ठीक है। और सेशन को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.